जय हिंद everyone, welcome back to Khunga Academy YouTube channel. आज NDA का पेपर था और होप आप लोगों का पेपर बहुत अच्छा गया होगा, शानदार गया होगा, बेहतरीन करके आए होगे आप अपने एफर्ट के अकॉर्डिंग। सारे बच्चे अच्छा पेपर करके, कई बच्चों के मैसेज आ रखे सर मेरा पेपर बहुत अच्छा गया, बिल्कुल अच्छा जाएगा अगर आपने पढ़ाई कर रखी है। हंड्रेड परसेंट चीज़ें क्लासरूम से होती हैं, क्लासरूम में पढ़ाई हुई चीज़ें हैं, सारी चीज़ें वही हैं। अब बारी है आंसर की की देख लेते हैं आंसर की, जल्दी से मैच करेंगे कि भाई आंसर की हम इसमें जल्दी जल्दी आंसर की बताएंगे जिसमें आपका टाइम खराब ना हो, और एक्सप्लेनेशन तो हम क्लास में कर लेंगे, बस अभी जस्ट आंसर की हमें मैच करनी है। पूरा साइंस जीएस का पार्ट लेंगे जिसमें साइंस और जीके पूरी होंगी, 50 क्वेश्चंस होंगे, साइंस का पूरा और जीएस का पूरा हम लोग इसमें डिस्कस कर लेंगे। चलो पहला क्वेश्चन 51 का क्या करके आए हो जल्दी से पढ़ो, इसका आंसर क्या लगा के आए हो जल्दी से बताइए। 51 का answer, the streaming of light beams coming from the sun through the tree is said to have suggested that light travels in the straight line. Uh, the particles on the path, the light beams are visible to us become. इसका आंसर क्या किया है जल्दी से बताइए कि 51 का आंसर आप लोगों ने क्या कर रखा है। इसका आंसर आएगा बी सही है, dust particles in the air scattered light into our eyes. तो जो बच्चों ने बी लगा रखा है करेक्ट आंसर है। जल्दी जल्दी मैच करेंगे क्योंकि हम बच्चों के अंदर बड़ा एक्साइटमेंट है कि हमारा जो हमने लगा रखा है पेपर जो कर रखा है वो सही है या नहीं सही है, तो हम थोड़ा सा फास्ट आंसर की पर फोकस करेंगे, ठीक है। चलो इसका आंसर क्या किया है जल्दी से बताइए। The question है the flash of lightning is see before the thundering. अरे बिल्कुल एकदम बेसिक क्वेश्चन है, जब थंडरिंग होती है तो हमें जो लाइटनिंग पहले क्यों दिखाई, to hear is verified that, क्यों हमें लाइट पहले दिखाई देती है साउंड। तो light travels much faster than the sound, sound travels much faster than the light. इसका आंसर क्या आएगा? बिल्कुल सही बात है, अगर लाइट पहले दिखाई दे रही है तो light travels much faster than the sound, तो लाइट की स्पीड ज्यादा होती है साउंड से, तो ये इसका आंसर आ जाएगा बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करो, सारी चीजें देखो क्लासरूम के, ये आपका न्यूमेरिकल पोर्शन से क्वेश्चन आया था और एकदम सिंपल सा क्वेश्चन था। इसको जब पढ़ोगे तो आपका इसमें आंसर आएगा 53 का, 53 का आंसर आएगा बी। क्या आएगा बी, इसका zero point zero point one zero point five ampere, sorry zero point five ampere, ये आपका आंसर सही होगा। इसका bravo answer B correct answer है, ठीक है, इसका क्या बी करेक्ट आंसर। 54 पढ़िए और इसका आंसर क्या लगा रखा है आपने जल्दी से बताइए। 54 The heating elements in an electric iron usually made up of. अरे कॉइल जो होती है हीटर की वो किसकी बनी होती है? अरे कितना सिंपल क्वेश्चन, छोटे क्लासेस का क्वेश्चन है कि बताइए किसकी बनी होती है? टंगस्टन की बनी, कई बार <laughs> टंगस्टन, टंगस्टन लगा दिया इसका, इसका। अरे बिल्कुल टंगस्टन का तो बल्ब का फिलामेंट होता है, इसका आंसर आएगा नाइक्रोम, सी आंसर सही है। नाइक्रोम की जो हीटर की कॉइल होती है वो किसकी बनी होती है? नाइक्रोम की बनी होती है। जल्दी से मैच करेंगे सारे आंसर्स। देखो ये भी न्यूमेरिकल पोर्शंस का क्वेश्चन है और इसका आंसर क्या आएगा? 55 का क्या लगा रखा है इसका? 55, हाँ 55 का इसका भी आंसर आएगा आपका सी। हाँ बिल्कुल, जिन बच्चों ने सी किया करेक्ट आंसर है, सी करेक्ट आंसर है। 56 आ जाओ, 56 कह रहा है galvanization is a method of protecting iron from the rusting by the coating with a thin layer. अरे आयरन के ऊपर एक थिन लेयर चढ़ा देते हैं कि जिसमें रस्टिंग ना हो, रस्टिंग से प्रिवेंट करने वाले छोटी छोटी क्लासेस के क्वेश्चन, किसकी? गैलियम की, एल्युमिनियम की, जिंक की, सिल्वर की, किसकी चढ़ाते हैं? जल्दी 56 का आंसर क्या आएगा भाई? किसकी चढ़ाते हैं? जिंक, करेक्ट आंसर, बिल्कुल। किसकी? जिंक, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर है। Galvanization process, coating of metals on another metal, समझ रहे हैं? इसका आंसर क्या आ जाएगा? सी सही है इसका आंसर। अगला क्वेश्चन 57 का देखो, थोड़ा सा फास्ट देखेंगे, रीजन कि भी एक्सप्लेनेशन हम क्लासरूम में कर लेंगे, बट अभी आपको थोड़ा सा एक्साइटमेंट है अपनी आंसर की मैच करने का। जल्दी से आंसर की मैच करिए कितने सही है, और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि हमारे टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ठीक है। बताइए इसका भाई, इसका क्या आएगा? Which one of the following alloy contains a non metal as which it is a constituents? Brass के अंदर ये तो कॉपर और जिंक की बनी होती है, ठीक है, और ब्रॉन्ज कॉपर और टिन की होती है। अरे एमलगम किसका? एच जी एमलगम बनाता है कि नहीं अदर मेटल्स के साथ में? तो बता नॉन मेटल्स की बात कर रहा है, तो ये भी मेटल है, ये भी मेटल है, ये भी मेटल, ये भी मेटल और ये भी लिक्विड मेटल है। तो नॉन मेटल स्टील के अंदर कार्बन की मात्रा होती है, क्रोमियम कार्बन की मात्रा होती है, तो स्टील इसका आंसर सही आ जाएगा, क्योंकि उसने नॉन मेटल्स की बात की है। किसकी बात की है? नॉन मेटल्स। इसका डी आंसर करेक्ट है, ठीक है, इसका आंसर डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 58, अरे बकमिनिस्टर फुलरीन कार्बन के कितने एलोट्रॉप्स? तीन एलोट्रॉप्स बताए थे मैंने, कौन कौन से बोलो जल्दी से। डायमंड है ना, ग्रेफाइट और बकमिनिस्टर फुलरीन। तो ये किसका एलोट्रॉप है भाई? कार्बन का एलोट्रॉप है। सी करेक्ट आंसर है इसका, इसका सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये ग्राफ दे रखा है किसके बीच के बीच में? करंट और वोल्टेज के बीच में दे रखा है। तो इसका आंसर आ जाएगा भाई, इसका आंसर होगा, आ, इसका आंसर हमारा है सी, इसका हाँ करेक्ट है 59 का।
बिल्कुल। 59 का आंसर क्या आएगा? सी करेक्ट आंसर है, बिल्कुल। इसका आंसर सी, जिन बच्चों ने सी लगा रखा है करेक्ट है, बिल्कुल सही है आपका, सी करेक्ट आंसर है इसका, हाँ सी करेक्ट है, बिल्कुल गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आगे देखो क्या कह रहा है, ये बायोलॉजी का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन है। द ग्रीन प्लांट्स, इस बार बायोलॉजी में आपके ज्यादातर बॉटनी के क्वेश्चंस आए हैं और बॉटनी आप लोग पढ़ना कम समझ करते हो, ऐसा पहली बार हुआ है कि ज्यादा बॉटनी का वेटेज है आप में, अदरवाइज दो तीन टॉपिक आते थे, सेल और ह्यूमन फिजियोलॉजी से क्वेश्चन आ जाते थे। इस बार बॉटनी का वेटेज ज्यादा है, ज्यादा डीप क्वेश्चन नहीं है आपके। और अच्छा एग्जामिनर ने देखो, एग्जामिनर को देखो ना, एक ही टॉपिक के कई सारे क्वेश्चन दे रखे हैं आपके रिप्रोडक्शन से, जिसमें फ्लावरिंग प्लांट्स के से क्वेश्चंस काफी हैं, ठीक है। ये देखो, the green plants in in a terrestrial ecosystem absorb sunlight that falls on their leaves. अब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस जानते हो, उसमें क्या है, and convert into the food energy. और फोटोसिंथेसिस से दो क्वेश्चन आ, आ रखे हैं, एक तो ये है the percentage of solar radiations, कितना solar radiations radiation observed by all green plants for the process of photosynthesis, कितनी सोलर, कितने परसेंट सोलर रेडिएशंस का यूज करेगा, तो वो करेगा वन परसेंट सोलर रेडिएशन का यूज करेगा। इसका आंसर ए करेक्ट है, अल्फा करेक्ट आंसर है। इस जिन बच्चों ने ए लगा रखा है बिल्कुल करेक्ट है, आप लोगों के आंसर आ रहे हैं। अच्छा ये क्वेश्चन है, पढ़ो जल्दी से, केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, कंसीडर द फॉलोइंग रिएक्शंस। ये रिएक्शंस दे रखी है और इसमें बता रखा है नॉट करेक्ट, नॉट करेक्ट पूछा है इसमें, तो इसका जल्दी से बताइए। It is a highly endothermic reaction होती है, नॉट पूछा नहीं, इंडो नहीं होती। अगर यहां पर एक्सो होता तो सही हो जाता ये, है ना, लेकिन उसने नॉट पूछा है ना, तो नॉट हमें ढूंढना है, तो इसका बी करेक्ट आंसर आ जाएगा, क्योंकि उसने पूछा है गलत। क्या पूछा है? गलत पूछा है, नॉट पूछा है, इसका बी करेक्ट आंसर है। Bravo is the right answer. बिल्कुल अमन सही है आपका, बिल्कुल सही है, गुड। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, इनको मैच करिए। देखिए मैच करना है, और जब मैच करोगे आप तो देखो इसका आंसर क्या आएगा। देखो पढ़ो जल्दी से क्वेश्चन और इसको मैच, इसका क्या, इसका आंसर लगा रखा है आपने। हाँ देखो, burning electrolysis of water, electrolysis of water यानी कि फर्स्ट इलेक्ट्रो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, बिल्कुल सही है। तो ये फर्स्ट का फोर्थ जाएगा, फर्स्ट, फर्स्ट का, फर्स्ट का क्या होगा भाई, फर्स्ट का फोर्थ, बी का burning of coal, burning of coal इसका आएगा डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है, इसका आ जाएगा बी, ठीक है, फोर, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम्म, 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 हम्म। देखो क्या है, क्या रहा है, एक मिनट, हाँ नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट, इसको इसको हम इरेज कर लेते हैं फिर से, मैंने दूसरा क्वेश्चन देख लिया। चलो क्या कह रहा है, अब पढ़ो जरा। कह रहा है electrolysis of water, electrolysis of water, यानी इसका फर्स्ट का होगा आपका तीसरा, ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, ठीक है। अगला दूसरे का आ जाएगा आपका बी का आ जाएगा जो दूसरा, दूसरा आ जाएगा, ठीक है, और सी का होगा चौथा, सी चौथे के पास जाएगा, और डी का होगा पहला, ठीक है। इसमें कौन सा मैच कर रहा है, थ्री टू फोर वन, यानी सी करेक्ट आंसर है इसका, इसका करेक्ट आंसर सी, इसका करेक्ट आंसर है सी, करेक्ट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following metals does not react with cold water. Cold water में कुछ जो मेटल्स होते हैं वो नहीं रिएक्ट करते, जैसे कि आयरन, आयरन देखो अब इसको करना कैसे करना था, देखो भाई ये ना पोटेशियम, कैल्शियम और सोडियम ये हमारे एल्कली अर्थ मेटल्स हैं, है ना, और ये रिएक्ट करते हैं, बट आयरन ये नहीं करता है। आयरन हो गया, एल्युमिनियम हो गया, ठीक है, आयरन एल्युमिनियम जिंक ये रिएक्शन नहीं करते, तो इसका आंसर आ जाएगा ब्रावो सही है। अरे ये सॉलिड में है, ये लिक्विड है, ये गैस है, तो सॉलिड लिक्विड गैस, भाई मरकरी तो लिक्विड स्टेट में पाई जाती है और ऑक्सीजन गैसेस स्टेट में। अगर आपको इसका नहीं भी पता था, कई बच्चे कह रहे हैं सर हमें ये नहीं पता था और नहीं तो मैं कर लेता। आप देखो ऑप्शंस पे देखो भाई, आपको ये पता था कि मरकरी लिक्विड स्टेट में होती है, तो भाई बी ऑप्शन में देखो सॉलिड सॉलिड सॉलिड, सिर्फ आपको इसमें लिक्विड मिल रहा है यानी डी पे लिक्विड मिल रहा है, आप इसको लगा सकते थे, इजीली लगा सकते थे, सही तरीके से लगा सकते थे। क्यों भाई, आपको पढ़ा है आपने कि भाई मरकरी एक मेटल है और मेटल के साथ साथ वो लिक्विड स्टेट में पाई जाती है, एक ऐसा मेटल जो लिक्विड स्टेट में मरकरी और गैस ऑक्सीजन गैसेस स्टेट में, इसका आंसर आ जाएगा डी, इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बायोलॉजी का, बायोलॉजी का इस बार अच्छे क्वेश्चंस आ रखे हैं आपके, हम कह सकते हैं बॉटनी का वेटेज ज्यादा है इसमें, है ना, और बॉटनी बच्चे थोड़ा सा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन बॉटनी पे ध्यान देना है हमें, क्योंकि बॉटनी के अच्छे क्वेश्चंस आते हैं इस बार डाल रखे हैं, ठीक है। The two important features of the sexual reproduction in higher organisms that, uh, create genetic diversity. Genetic diversity in the in offsprings are genetic diversity. तो जेनेटिक डाइवर्सिटी में क्या क्या होगा, mitosis and fertilization, meiosis and fertilization, mitosis and binary fission. देखिए अगर ज्यादा जो, अ, डाइवर्सिटी होती है यानी वेरिएशन ज्यादा होते हैं, वो होते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वेरिएशन ज्यादा होते हैं, यानी कि फर्टिलाइजेशन तो आएगा क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही फर्टिलाइजेशन होता है, तो ये तो आप काट ही दो क्योंकि यहाँ पर फ्यूजन की बात कर रहा है और यहाँ पर कॉन्जुगेशन की बात कर रहा है, ये सारे एसेक्सुअल की हम बात करेंगे इसमें, एसेक्सुअल तो हटा ही दो सारे, ठीक है। अभी क्या बचा हमारे पास, फर्टिलाइज, लेकिन फर्टिलाइजेशन दोनों में है, ठीक है, तो इसका आएगा मियोसिस एंड फर्टिलाइजेशन, इसमें वेरिएशंस के चांसेस ज्यादा होते हैं, यानी बी इसका करेक्ट आंसर है। बी इसका क्या भाई, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करें, इसका बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखो, eukaryotic cells are much more complex compare to prokaryotic. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि यूकैरियोटिक सेल्स ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं, उसके अंदर सारे सेल ऑर्गेनल्स वेल डेवलप होते हैं, न्यूक्लियस पाया जाता है, सारी चीजें बता रखी क्लासरूम में। Which one of the following structure are exclusively present in eukaryotic cells? कौन सा यूकैरियोटिक सेल्स की बात कर रहा है? क्योंकि देखिए सेल वॉल तो दोनों में पाई जाती है, चाहे वो यूकैरियोटिक हो या प्रोकैरियोटिक सेल्स हो। अच्छा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये भी दोनों में होती है, न्यूक्लिक एसिड ये भी दोनों में होता है, बट माइटोकॉन्ड्रिया ओनली और ओनली यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर पाया जाता है, ना कि प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर। इसका आंसर क्या आएगा? डी इसका करेक्ट आंसर है, D for Denmark is the right answer. Next करें भाई, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कह रहा है, 68 का ये सेट आई थिंक सी है, सी सेट है, हाँ ये सी सेट है। क्या किया है मन बताइए जल्दी इसका, इसका इसका आंसर क्या किया? An important cause of tooth decay by the bacterium Streptococcus mutans, ठीक है, mutans is because of their ability of attach to teeth surface by the protecting slime layers of. देखिए जो ये एक्चुअली हमारे लेयर, हमारे दांतों को इफेक्ट करता है, दांतों के ऊपर एक लेयर बन जाती है, और वो लेयर पता किसकी होती है? क्या लगाया आपने, जल्दी से बताइए। हाँ क्या लगा रखा है? शुगर की होती है, बिल्कुल सही है, शुगर की वो लेयर बनती है हमारे ऊपर, जो दांतों की लेयर, दांतों पे लेयर होती है वो किसकी होती है भाई? शुगर की होती है। इसका आंसर आ जाएगा ए। अगला एंजियोस्पर्म, बॉटनी का क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन था। In angiosperm pollen grain germina-, germinates to produce two male gametes. Which one of the following functions is carried out by their gametes? कौन सा फंक्शन उनके गैमेट्स के द्वारा होता है? ऑप्शंस आपके हैं, बोथ गैमेट्स आर फ्यूज्ड, है ना, इसको जल्दी से पढ़िए और इसका आंसर क्या आएगा बताइए, क्या लगा रखा है आपने? ठीक है, देखो लिखा one gamete fuse with the one gamete fuse with the egg cells and other fuse with the diploid secondary nuclei. बिल्कुल सही है, इसका डी करेक्ट आंसर है, डी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करें, थोड़ा सा फास्ट करेंगे क्योंकि हमें अभी आंसर्स के बारे में आपको बड़ा एक्साइटमेंट हो रहा है, सर कितना हमारा सही हुआ, जल्दी से मैच करके आपको बताना है, आपको मैच करके इसके बारे में बताना है। ठीक है, चलो आगे करते हैं। इन सेक्स, देखो फिर से वही question, in sexually reproduction organism which one of the following statement appropriate both for the parent and offsprings? कौन सा दोनों के बारे में सही है, पेरेंट्स और उनके ऑफस्प्रिंग्स के बारे में? इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से बताइए, इसका आंसर क्या होगा? क्या लगा रखा है अमन, बोलो।
हाँ देखिए, both chromosomes numbers and DNA contents remain constant. बिल्कुल इसमें दोनों का जो वो होता है वो कांस्टेंट होता है। Both chromosomes and number of DNA contents, content are constant, यानी इसका बी करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला, relationship between the flowers and honey bee with help of the flower for in. देखिए किसके लिए, जो फ्लावर और हनी बी का जो रिलेशन है एक्चुअली वो उसको अट्रैक्ट करती है, फ्लावर अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, उसके पेटल्स कलरफुल होती हैं, किसके कारण, पॉलिनेशन के कारण। इसका आंसर क्या आएगा, बी करेक्ट आंसर है, पॉलिनेशन। ठीक है, आई थिंक आई होप आप लोगों ने यही सारे क्वेश्चंस कर रखे हैं, यही आंसर्स लगा रखे हैं, तो इसका आंसर आएगा बी करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा 72, पढ़ो जल्दी से। Which one of the following was not a way in which kings in ancient India attempt to the climb a higher status? ये जीके का क्वेश्चन है और इसका आंसर आएगा आपका 72 का सी आंसर सही है इसका, यानी ये जीके का है, जीएस का, इसका आंसर सी करेक्ट आंसर है, सी यानी सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, which one of the following statement about the Bhakti movement is not correct. इसमें से कौन सा भक्ति मूवमेंट के बारे में करेक्ट नहीं है, आप इसका देखिएगा और जब सारे ऑप्शन पढ़ोगे तो भक्ति मूवमेंट के बारे में बता रखा है, इसका ए आंसर आएगा, the Bhakti movement avoided traditional that promote the diversity, तो इसका आंसर ए करेक्ट हो जाएगा, ए इसका 73 का ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखो, आगे देखो, the reason for the terror and revolutionary finance phrase to, बताइए, रिफर्स टू लिखा हुआ, सॉरी रिफर्स टू लिखा हुआ, बताइए इसका आंसर क्या आएगा। 74 का, ये जी, ये भी जीएस का क्वेश्चन है, जीके का क्वेश्चन है, इसका आंसर सी आएगा, सी करेक्ट आंसर है। इसका आंसर क्या है, सी करेक्ट आंसर है। आगे करते हैं, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, next question 75, which of the following way did not First World War not impact in Europe, impact Europe, इसका आंसर क्या आएगा, ये भी जीके का क्वेश्चन है और जीके का क्वेश्चन जल्दी से थोड़ा कर लेंगे, है ना, जीके का क्वेश्चन हम मैच करवा देते हैं, इसका आंसर सी आएगा, कर आप आंसर इसका मैच करिएगा, सी करेक्ट आंसर है, सी चार्ली इसका राइट आंसर है 75 का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, the immediate ending of British rule in India is urgent necessary was a resolution, ये इसका आंसर क्या होगा, है ना। ये सारे सर ने करा रखे हैं आपके क्वेश्चंस और ये सारे आपकी चीजें एक क्लासरूम की चीजें हैं और सारी चीजें वैसे वही हैं। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आएगा, द इमीडिएट, इसका आंसर आएगा क्विट इंडिया मूवमेंट, बिल्कुल सही है, क्विट इंडिया मूवमेंट, यानी इसका बी करेक्ट आंसर है, बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 77, अब इसमें कह रखा है which of the following pair of mine and minerals is not correctly match. कौन सा इसमें करेक्टली मैच नहीं है? नॉट करेक्टली मैच की बात कर रहा है, इसमें कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? तो इसका आंसर आ जाएगा डी, बॉक्साइट, या इसका आंसर डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है 78 का, which one of the following is a usual unit of measure for air pressure use in India. ठीक है, इंडिया में कौन सा, तो इसका आंसर है क्या पूछ रखा है, यूजुअल ज्यादातर कौन सी यूज करते हैं, तो मिली बार, कौन सा, मिली बार, यानी इसका आंसर आएगा C correct, sorry B, B, B bravo सही आंसर। इसका आंसर क्या है, बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करें, ठीक है, तो 78 हो गए, 79 पे आते हैं। 79 क्या कह रहा है, which one of the following is the oldest era in the geological history determining the age of various rock types. ठीक है, इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से बताइए, इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर ए करेक्ट आंसर है, अल्फा राइट आंसर है, इसका ए करेक्ट आंसर है। ठीक है, इसका आंसर क्या आएगा, ए करेक्ट है। अगला question, a geographical grid has, जब ये सारी चीजें आप पढ़ोगे तो इसका आंसर निकल के आएगा both A and B, both A and B इसका करेक्ट आंसर आएगा, बोथ ए एंड बी। ठीक है, नेक्स्ट करें, 80 का आएगा बोथ ए एंड बी, यानी सी इसका करेक्ट आंसर है। 81 का देखो क्या करा, in which one of the following layers of the atmosphere all weather phenomena occurs. कहां पर वेदरिंग फिनोमिना सारी होती हैं, ठीक है, कहां किस स्फीयर्स में आपके वेदरिंग फिनोमिना सारी होती हैं, तो ट्रोपोस्फीयर इसका सही आंसर आएगा, ट्रोपोस्फीयर, यानी बी इसका करेक्ट आंसर है, बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 82 का, which one of the following state Roop Roopkund lake is located. Roopkund lake कहां लोकेट करती है, इसका आंसर क्या आएगा? देखिए ऑप्शंस हैं, ये है आपके उत्तराखंड, कहां पे भाई, उत्तराखंड में लोकेट करती है, डी करेक्ट आंसर है इसका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाँ क्वेश्चन नंबर 83 पढ़ो। Ram recorded the odometer reading his car for the distance covered from the 2000 kilometre at starting from journey. जब वो स्टार्ट करता है तो कितनी, 2000, फिर उसके बाद में उसकी कितनी हो जाती है, 2400 हो जाती है, यानी कि 400 बढ़ गई ना, यही तो है the end of journey after 8 hours. अरे what is the average speed, तो बताइए कितनी होगी, इसको आप देखोगे तो कितना आ जाएगा 400 फोर हंड्रेड अपॉन में एट। भाई स्टार्टिंग में टू थाउजेंड थी, बाद में कितनी हो गई, ट्वेंटी फोर हंड्रेड हो गई, ठीक है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड हो गई, तो कितनी बढ़ गई, तो इसको करोगे तो कितना आएगा, अठपन चालीस पचास, यानी कि ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, पचास किलोमीटर प्रति घंटा, पचास किलोमीटर। ये तो मॉडरेट, ये तो बड़ा सिंपल न्यूमेरिकल्स दे रखा है फिजिक्स का, ठीक है, बिल्कुल। पहले ओडोमीटर में इतनी थी, फिर बढ़ करके चौबीस हो गई, यानी कितनी बढ़ गई, चार सौ बढ़ गई, और टाइम कितना लगा, आठ लगा, डिवाइड कर दो, आंसर पा लो, यानी ए इसका करेक्ट आंसर है। एट्टी फोर का पढ़ो, देखो क्या कह रहा, Mister Rani decides to convert her AC generator into DC generator, which one of the following she would needed to use? क्या यूज करेगा बताइए। देखो इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से बताइए। देखिए स्प्लिट रिंग तो यूज होती है बट बूस्टर नहीं होता है, तो इसका और स्प्लिट रिंग टाइप कॉम्बिनेटर, यानी इसका आंसर ए आ जाएगा क्योंकि स्प्लिट रिंग के साथ में कॉम्बिनेटर भी होता है, है ना, तो इसका आंसर ए है। मैग्नेटिक फील्ड ये तो है ही नहीं, इसका आंसर ए करेक्ट है, ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला, Ramesh can not see a distinct object की बियॉन्ड द टू मीटर, ठीक है, two metre, this effect can be corrected by using lens of power, ठीक है। अब देखो दो मीटर यानी उसकी जो फोकल लेंथ है ना, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट, यानी फोकल लेंथ कितनी टू मीटर की दे रखी है, तो आप लगा दो, पावर निकालना है वन अपॉन एफ लगा दोगे, इसका आंसर कितना डायप्टर आ जाएगा भाई, इसका आंसर आएगा माइनस का, माइनस का जीरो। अब देखो ये एक चीज देखो, माइनस का कैसे आएगा, माइनस और प्लस में आप कंफ्यूज हो सकते हो। उसने कहा डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट यानी दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई दे रही, और जब दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं और पास की वस्तुएं दिखाई देती है, इसका मतलब मायोपिया है उसको, पास की वस्तुएं दिखाई, ये लिखा है can not see distinct object, दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई दे रही हैं, पास की वस्तुएं यानी मायोपिया। अब मायोपिया है तो इसमें कॉन्केव लेंस यूज करेंगे ना, और कॉन्केव की फोकल लेंथ किसमें आती है, मतलब वो माइनस में होती है, ठीक है, तो पावर इसका माइनस में आएगा, माइनस का जीरो पॉइंट फाइव डायप्टर आ जाएगा, इसका बी सही आंसर, ठीक है, इसका बी सही आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या करा, which of the following statement are correct about the electric resistance and resistivity of wire, ठीक है, कौन सा इसमें करेक्ट स्टेटमेंट है, इसमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, तो आप पढ़ोगे, देखिए both depends on the temperature, ये तो बात सही है, दोनों टेम्परेचर पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। देखिए पहला कर both quantities depends on the area of cross section of wire, देखिए दोनों तो area of cross section wire पर डिपेंड नहीं करते हैं, इसका आंसर हो जाएगा both depends on the temperature, resistance of the wire is directly proportional to the resistivity of the wire, तो इसका आंसर आएगा टू और थ्री, ये दोनों सही है, इसका मतलब ये हमारा टू एंड थ्री कहाँ पे दे रखा है, यानी सी ऑप्शन दे रखा है, इसका आंसर हो जाएगा सी करेक्ट आंसर है, इसका क्या सी करेक्ट आंसर है, बिल्कुल हाँ करेक्ट आंसर इसका क्या आएगा, सी करेक्ट आंसर आएगा, बिल्कुल सही करे। एट्टी सिक्स का 86 का बोलो जल्दी से, 86 का सी। हाँ एक बार देख लेते हैं आपके कमेंट्स। 86 का सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखो, a liquid is a heated up a certain temperature, which one of the following, uh, situations would corresponds the boiling of liquid? जल्दी से बताइए इसका आंसर। 87 का क्या लगाया, बोलो जल्दी से। 87 का, 87 का क्या लगा रखा है? देखिए ये एक्चुअली देखो, when atmospheric pressure becomes less than the vapour pressure, बिल्कुल सही है। आ, ये या when atmospheric pressure be compare equal to the, बिल्कुल इक्वल की बात कर रहा है तो इसका आंसर ए आ जाएगा। हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर और वेपर प्रेशर से लगभग इक्वल होना चाहिए, तो ये इसका आंसर आएगा when atmospheric pressure be becomes equal to the vapour pressure, है ना। इसका आंसर क्या है, ए करेक्ट आंसर है। आगे देखो, which one of the following is not a example of organic compound. Organic compound का कौन सा एग्जाम्पल नहीं है, इसमें पूछा रखा है ऑर्गेनिक कंपाउंड का कौन सा एग्जाम्पल नहीं है। अब बताओ ये इसमें इसका फार्मूला सी एस फोर होता है, ठीक है, नॉट पूछा है, नहीं है, ठीक है, नॉट अ ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो ये इसका क्या होता है, N S two C O N S two और ये C six S twelve O six. अब ये जो अमोनियम साइनाइड होता है, क्या जो अमोनियम साइनाइड, साइनाइड होता है एन एच फोर सी, ये होता है N H four C N O, और जब इसको हम हीट करेंगे तो क्या बनेगा, यूरिया ही बनेगा। तो, तो ये आंसर इसका आ जाएगा ए, अमोनियम साइनाइड, क्या आ जाएगा, ए करेक्ट इसका आंसर, ठीक है, ये हमारा नहीं है। अगला देखो, which of the following acid is used to goldsmith to cleaning of gold and silver articles. एक मिनरल एसिड होता है, पर सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग नहीं करते हैं हम, किसका करते हैं, नाइट्रिक एसिड का करते हैं। गोल्ड स्मिथ लोग अपने जो सिल्वर और गोल्ड होती है उसको साफ करने के लिए नाइट्रिक एसिड का यूज करते हैं। तो इसका आंसर आएगा ब्रावो, बी सही आंसर इसका क्या है भाई, बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन 90 देखो, 90 क्या कह रहा है, लिखा what is the actions of litmus on the ethanol. ठीक है, एथेनॉल के, के बारे में जब आप पढ़ोगे तो इसका क्या है, एथेनॉल, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा लिटमस, ये तो न्यूट्रल रिप्रेजेंट करेगा, इसका आंसर ए करेक्ट है। क्या आंसर इसका ए करेक्ट है, ठीक है। एक्सप्लेनेशन तो हम क्लास रूम में कर लेंगे, अभी आप थोड़ा सा जल्दी से आंसर देखिए। Which of the following metals not essential component in stainless steel? Stainless steel का कौन सा, देखिए आयरन होता है, क्रोमियम होता है, निकिल होता है, बट टिन एसएन नहीं होता। इसका आंसर डी आ जाएगा, डी करेक्ट आंसर है इसका आंसर भाई डी करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला अब इसको मैच करिए, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है we match the list first, list first को लिस्ट सेकंड से मैच करना है और हमें करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। इसमें देखो मैच करने के बाद में ये आपके दे रखे हैं, इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट आपको चूज करना, सप्रेशन ऑफ व्हाट। अब देखो जब इसको आप मैच करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा आपका सी करेक्ट आंसर आएगा। क्या आएगा इसका? सी करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि आप इसको मैच करके देखिएगा सी करेक्ट आंसर आएगा। अगला देखो ये क्वेश्चन कह रहा है which one of the following is not required for the photosynthesis. पढ़ा था आपने, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, वाटर चाहिए, सनलाइट के प्रेजेंस में, है ना, क्लोरोफिल होना चाहिए, C six H twelve O six बनाते हैं और साथ में ऑक्सीजन निकालते हैं। ऑक्सीजन हमें चाहिए नहीं, ऑक्सीजन तो रिलीज करते हैं, इसका आंसर आ जाएगा डी। वाटर का, वाटर चाहिए होता है, क्लोरोफिल चाहिए होता है, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती है, बट ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ऑक्सीजन तो लिबरेट करते हैं, तो इसका आंसर आएगा D for Denmark is the right answer. अगला क्वेश्चन 94 पढ़ो क्या कह रहा, in flowering plants and DNA contents of लिखा parent plants get half during. देखिए हाफ की बात कर रहा है, कब वो हाफ हो जाते हैं, हाफ ड्यूरिंग बात कर रहा है ना, तो वो एक्चुअली में कह रहा है हाफ ड्यूरिंग, ये सीड जर्मिनेशन के दौरान, किसमें, सीड जर्मिनेशन के दौरान। अब इसको देखो मैच करो 95 को, which one of the following is the correct sequence during the sexual reproduction in angiosperm. Plant के मैंने बता रखे ना, इस भर भर के NDA वाले ने क्वेश्चन दे रखे हैं, है ना। और अब <laughs> बॉटनी पढ़नी बहुत मस्त हो गई, क्योंकि बॉटनी नहीं पढ़ोगे तो मजा नहीं आएगा। देखिए एक से जाइगोट बनता है, बिल्कुल सही है, फिर एम्ब्रियो बनता है, फिर सीड का फॉर्मेशन होता है, बिल्कुल सही कह रहा है। सबसे पहले एग, फिर वो जाइगोट, फिर एम्ब्रियो, फिर सीड, यानी ए इसका करेक्ट आंसर है। और देखो इसमें भी थोड़ा सा क्लू था, अगर थोड़ा देख लेते तो ये लास्ट 96 का क्वेश्चन का आंसर आ जाता। क्या कह रहा है, which of the following combination of event represent the correct sequence during the reproduction in flowering plants. आप देखोगे ना, देखो इसका आंसर देखो, देखो आपको पता है कि जो ओवरी होती है वो फ्रूट का निर्माण करती है और ओव्यूल किसका, सीड का फॉर्मेशन करता है। एग से फिर जाए, एग क्या करता है, एग जाइगोट, हाँ जाइगोट एम्ब्रियो, पहले एग होगा फिर जाइगोट बनेगा, जब फिर एम्ब्रियो बनेगा, फिर ओव्यूल से सीड बनेगा, ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट, इसका डी आ जाएगा। अब जरा इसमें कैसे गलत कर सकते थे, क्या जो हमारा सीड है वो फ्रूट में बनता है, ये तो गलत बात कह रहा है, ये तो बस समझ ही नहीं है भाई। हमारी ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट होती है तो ये तो गलत हो गया, जाइगोट सीड में ये भी गलत गलत बात कह रहा, ओवरी एक्स में ये भी गलत बात कह रहा। तो तीनों ना एक क्लू, अगर आपको सिर्फ मैंने दो चीजें बताई थी, ओवरी किसमें कन्वर्ट होती है, फ्रूट्स में कन्वर्ट होती है, किसमें कन्वर्ट होती है, फ्रूट्स में कन्वर्ट होती है। और जो ओव्यूल होता है, ओव्यूल किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ये सीड में कन्वर्ट हो जाता है। अरे ओव्यूल किसमें, ओव्यूल किसमें कन्वर्ट होता है, ये सीड में कन्वर्ट होता है। वॉइस है ना क्लियर, है ना क्लियर वॉइस?
वॉइस क्लियर आ रही ना? चलो हाथ में पकड़ लेते हैं, ठीक है, एक मिनट। हाँ अभी क्लियर है ना? चलो अभी क्लियर आ रही ना? चलो तो ये किसमें, तो इसका आंसर आ जाएगा डी, डी इसका करेक्ट आंसर है Denmark, D for Denmark is the right answer. आगे चलो अगला क्वेश्चन देखो 97, ये क्या कह रहा है, ये आपका जीएस का है और इसमें देखो क्या कह रहा है, the book nation first the golden sagar, sorry saga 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 of 82 years is the history of which one of the following organisation, किस ऑर्गेनाइजेशन की है, इसका आंसर क्या आएगा, इसका answer centre reserve police force, centre reserve police force यानी सी इसका करेक्ट आंसर है, सी इसका राइट आंसर होगा। आगे करें, आगे देखो 98 का करें, consider the following statement regarding the Sanchi and its archaeological findings, इसका आंसर क्या किया आप लोगों ने, जल्दी से बताइए। Both A and B, both A and B बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही बात, बोथ ए एंड बी यानी कि इसका सी करेक्ट आंसर है, इसका सी करेक्ट आंसर है। 100 का देखो, 100 क्वेश्चन क्या कह रहा है और पढ़ो इसको, देखो क्या कह रहा है, क्या होगा आपने दिख रहा है ना, दिख रहा है ना। चलो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, हंड्रेड का क्या कर रखा है बताइए, 100 का क्या कर रखा है आपने, सी बिल्कुल। Hello hello,
सर जब क्लास रिकॉर्ड करते हो मुझे कॉल कर लेना।
okay sir, class record कर रहा हूँ, करता हूँ कॉल जब। चलो हाँ, 100 का क्या किया भैया आपने, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सी करेक्ट आंसर है, 100 का सी करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर है। Consider the following statement regarding the royal centre in Vijayanagara emperor, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है। 101 का आंसर क्या होगा, 101 का आंसर क्या होगा, 101 का आंसर क्या है, 101 का आंसर आएगा सी, इसका सी करेक्ट आंसर है। 1 2 एंड 3 सारे सही होंगे कि royal centres was located in the south west part of the settlements, है ना। इसका answer first second and third तीनों सही हैं, सही पूछ रखा ना, हाँ। Consider the above is correct, तीनों सही है। डी इसका आंसर सी करेक्ट हो जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर है। Which one of the following Which one of the following statement not correct, ये बड़े खतरनाक क्वेश्चन होते हैं, नॉट करेक्ट। देखना नॉट करेक्ट पूछा है, इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। Which of the following statement is not correct, देखो क्या कह रखा है, पढ़ो जल्दी से, इसका आंसर पढ़ो, ये सारे आंसर पढ़ने और बताने हैं क्या कह रखा है। 102, हम्म, नॉट करेक्ट पूछा है। विच ऑफ द, हाँ, the area wise Madhya Pradesh is fourth largest state in India, या फोर्थ लार्जेस्ट स्टेट है, यही इसने नॉट गलत बता रखा है, ये फोर्थ नहीं है, इसका आंसर आएगा ए, क्योंकि उसने पूछा ही गलत है, तो इसका आंसर ए करेक्ट हो जाएगा। 102 का ए करेक्ट आंसर है। 103 पे आते हैं, 103 मतलब 103, 103 मैच कर रहे हो ना सभी, 103, 103 का देखो क्या है। Which one of the following soil is ideal for growing cotton, cotton को ग्रो करने के लिए कौन सी सॉइल आइडियल है, ठीक है, ठीक है, बताओ क्या आएगा इसका answer. Which of the following soil is ideal for, uh, growing cotton, इसका है रिंगर सॉइल, रिगर सॉइल, इसका ए आंसर आएगा, इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, ए करेक्ट आंसर है, ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन 104 है, where is the central institute of Buddhist situated, uh, studies situated, Leh, Kullu, Almora, कहां पे है, जल्दी से इसका आंसर बताइए, ये कहां पर है। हाँ बिल्कुल लेह में, लेह में है बिल्कुल, इसका आंसर आएगा ए करेक्ट आंसर है। 105, 105 करिए, 105 का क्या लगा रखा है बताइए जल्दी से। 105, consider the following statement about the physical features of India, feature of India, जल्दी से बताइए। इसका ओनली एक आप पढ़ोगे ना, ये सारे स्टेटमेंट पढ़ोगे तो इसका ओनली वन करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर है, ओनली वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं 106, 106 का क्या है भाई, which one of the following is the narrow belt parallel to the, uh, Shivalik, Shivalik foot hills where stream and rivers coming from the mountain deposit, uh, heavy materials of the rocks and builders। बताइए इसका आंसर क्या आप लोगों ने किया है, इसका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर, हाँ सही किया आपने, इसका आंसर क्या आएगा, सी करेक्ट आंसर है, इसका आंसर सी करेक्ट आंसर है, सी इसका राइट आंसर, इसका सी करेक्ट आंसर है। वह वह महावर है, सही है बिल्कुल करेक्ट। इसके बाद 106, 107, क्वेश्चन नंबर 107, 107 क्या कह रहा है, Which of the following statement about the Suez Canal, Suez Canal is are correct? इसमें से कौन सा करेक्ट है स्विच कैनाल्स के बारे में? तो आप सारे देखोगे तो इसमें से आंसर आएगा, इसमें आपको करेक्ट सही वो मतलब सेलेक्ट करना है। Select the correct answer using the quotes given, जो नीचे कोट्स दे रखे हैं उसको पढ़ते हुए आपको सही, तो first and second only, first and second यानी बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट करें क्वेश्चन नंबर 108। 108 क्या कह रहा, पढ़ो जल्दी से। 108 थोड़ा सा छोटा कर दो इसमें दिख जाए आपको। चलो 108 क्या कह रहा, an iron nail sink in the water, जो आयरन की नेल होती है वो वाटर के अंदर सिंक हो जाती है, डूब जाती है। वेयर आयरन शिप फ्लोट, और आयरन फ्लोट करता है ऊपर बच्चों। <laughs> Which of the following statement correct in this regards, इसमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं। Average density of ship is greater than the than that of the water, the average density of iron is greater than that of the water, या average density of the ship is less than the than that of the water. तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा, average density of iron is greater than the, ये भी बात सही कह रहा, average density of ship is less than the than that of the water, ये भी, यानी इसका आंसर बी और बी और मतलब सेकंड और थर्ड दोनों हो जाएगा, ये दोनों करेक्ट हो जाएंगे, है ना। इसका बी करेक्ट आंसर है। क्या है भाई, इसका बी करेक्ट आंसर है। बात समझ आ रही है, आ रही है बात समझ में? 108 का, हाँ बिल्कुल 108 का क्या है भाई, बी, ठीक है ठीक है। चलो आगे चलें, चलो नाइन देखते हैं, नाइन नाइन देखो, देखो ये दे रखा है आपका, ये देखो ये आपका पैरेलल में है, ठीक है। तो इसको आप करोगे तो one upon three, one upon three, one upon three, ये भी पैरेलल में है, ये आपका सीरीज में है, ये सीरीज में है। क्या कह रखा है देखो, कह रखा है which of the following arrangement of resistors offer minimum effective resistance between the X and Y. सबसे मिनिमम रेजिस्टेंस किसमें होगा, सबसे मिनिमम रेजिस्टेंस की बात करिए तो बताओ, जब हम, आप बताओ अगर इस, देखो ये तो इसका तो दो आ जाएगा, ठीक है, इसका कितना आ जाएगा दो, और इसका कितना आ जाएगा तीन, क्योंकि ये सीरीज में है, ठीक है। लेकिन इसका one upon three plus one upon three plus one upon three करोगे तो ये कितना आ जाएगा थ्री बाई थ्री, यानी इसका तो वन आ जाएगा। इसका करोगे one upon three plus one upon three तो ये आ जाएगा टू बाई थ्री, और टू बाई थ्री वन से तो ज्यादा आएगा, आएगा ना टू बाई थ्री वन से ज्यादा, नहीं सॉरी वन से कम आएगा, वन से। उसने क्या पूछ रखा है, इसने क्या पूछ रखा है इसका, एक मिनट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 109, ठीक है, उसने पूछ रखा है मिनिमम इफेक्टिव रेजिस्टेंस। हाँ ए सही है, इसका क्या आ जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर आएगा, बिल्कुल ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है व्हाट, नहीं नहीं इसका ये ना, हाँ वही मैं कह रहा था, इसका वन बाई वन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, सॉरी इसको ऐड करोगे ना ये वाला, ये जो बी वाला ऐड करोगे ना आप बी वाला, तो three plus one by three plus one by three, तो कितना टू बाई थ्री, इसको डिवाइड करोगे, ठीक। चलो आगे देखो, इसके बाद, इसके बाद क्वेश्चन नंबर हाँ 110, तो इसका आंसर ए आया ना, 109 का ए, 110 करते हैं, 110 क्या कह रहा पढ़ो जल्दी से, 110 लिखा what will happen if the collections of positive and negative charge are passed at the high speed through a magnetic field which is perpendicular to the direction of motions of the charge. Assume that both kind of charge are not going to combine. देखिए positive charge and negative charge will be separate to separate out, या both kind of charge will be stop moving. इसका आंसर बी आएगा करेक्ट, इसका आंसर क्या है, बी करेक्ट आंसर है, ठीक है, इसका आंसर बी करेक्ट है, यानी बी फॉर ब्रावो इसका राइट आंसर है। 111 पे आ, 111 क्या कह रहा है, जब देखो ये क्वेश्चन पूछ रखा है 111, जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे आप इसका आ जाएगा F is equal to M G, यानी बी करेक्ट आंसर है, ठीक है। जब इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो इसका आ जाएगा F is equal to M G. ये क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन कह रहा है a block of wood dimension 40 and 20 and 10 centimetre, if it kept on a table top in the three dimension three different position, अलग अलग तीन डिफरेंट पोजीशंस में इसको रखा जा रहा है। पहले पोजीशन का what is the side of dimensions 20 and 10। अच्छा देखो अगर 20 सेंटीमीटर और 10 तो इसका कितना आ जाएगा एरिया, एरिया कितना आ जाएगा भाई 200 आ जाएगा, आ जाएगा ना। अच्छा बी का इफ इस साइड्स ऑफ डायमेंशन 10 तो इसका 10 और 40 करोगे तो एरिया कितना 400 आ जाएगा, एरिया आ जाएगा ना। अच्छा 40 और 20 करोगे तो इसका आ जाएगा 800, ठीक है 800 आ जाएगा ना। अच्छा the pressure exerted by wooden block in the top table table top in the position is represented by P A P B P C. अच्छा बताओ प्रेशर का, प्रेशर इज इक्वल टू होता है, होता है फोर्स अपॉन एरिया, जिसका एरिया कम होगा उसका प्रेशर ज्यादा लगेगा, यही तो, और एरिया जिसका ज्यादा होगा उसका प्रेशर कम होगा, यही तो कह रहा। अब देखो क्या कह रहा है कि ये कह रहा है कि represent, represent pressure the following trends. किसमें? अब देखो सिंपल सा बताओ, जिसका एरिया ज्यादा है उसका प्रेशर कम होगा, होगा कि नहीं होगा बताओ? तो बताओ जरा भाई, सी का एरिया ज्यादा है, सी का एरिया ज्यादा है तो प्रेशर कम होगा, सबसे कम होगा। तो देखो सब सी का प्रेशर सबसे कम किसमें दे रखा है? देखो इक्वल की तो बात ही नहीं यहां पर है, क्योंकि सबकी एरिया, अगर एरिया कम है तो प्रेशर ज्यादा होगा और एरिया ज्यादा होगा तो प्रेशर कम होगा, बस यूनिवर्सल प्रोपोर्शन। इसका आंसर ए आ जाएगा, आप मैच कर लो क्योंकि ए का एरिया ज्यादा है, ठीक है। इसका आगे 112 का ए 113 पे आते हैं। 113 क्या है? Which of the following metals can be extracted using the carbon as reducing agent, है ना, किसका यूज करते हैं? तो जिंक का यूज करते हैं, इसका जिंक का किया जाता है। आंसर ए आएगा, इसका करेक्ट आंसर ए है। आगे देखो 114, which of the following is not true which respect to the colloidal solutions. Colloidal solutions के उसमें कौन सा करेक्ट नहीं है, ठीक है, कोलाइडल सॉल्यूशंस के रिस्पेक्ट में देखो लिखा हुआ colloidal solution is a homogeneous mixture, नहीं ये होमोजीनियस मिक्सचर नहीं है, ये कैसा मिक्सचर होता है? ये एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है, यानी कि ये एक बात गलत है, उसने नॉट पूछी तो हमने गलत ढूंढ लिया, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर होगा। कैसा? बी इसका राइट आंसर है। Kerosene and petrol mix mixture can be best separated by fractional distillation. किससे? इसको हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से अलग कर सकते हैं। क्लासेस में कई बार पढ़ाया गया है कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से आपने, आप इसको अलग कर सकते हो। अब देखो कह रहा है the as proposed by the Daltons which of the following symbol represent the phosphorus. पहले फास्फोरस का सिंबल कैसा, कैसे रिप्रेजेंट होता था, ठीक है, डाल्टन्स के अकॉर्डिंग बताइए। हाँ भाई डी बिल्कुल सही है, फास्फोरस का सिंबल है ना। पहले डाल्टन ने जो अपना सिंबॉलिक फॉर्म दिया था उसमें फास्फोरस को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता था, ठीक है, आ रही बात समझ में। इसका आंसर आएगा 116 का आंसर क्या भाई, 116 का डी, बिल्कुल इसका आंसर क्या है, डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन डी 17 पे आ जाता है। देखो पहले which among the following statement which respect to carbon is are correct.
कार्बन के रिस्पेक्ट में कौन सा करेक्ट है, है ना। जब सारे ऑप्शंस पढ़ोगे तो आप देखोगे ना फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड तीनों करेक्ट हैं। ये कैसे? फर्स्ट सेकेंड और थर्ड तीनों करेक्ट हैं, बट फोर्थ करेक्ट नहीं है। उसने करेक्ट पूछा है तो इसका आंसर सी करेक्ट आंसर आएगा। जिन्होंने सी लगा रखा है वो राइट है, एकदम करेक्ट आंसर है। आई होप आपने सी लगाया होगा, बिल्कुल ठीक है। Next, consider the following statements. इस स्टेटमेंट को पढ़ो और इसमें बताइए क्या इसका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 118 का, 118 का क्या लगा रखा है? रोहित, विमल, क्या लगा रखा है भाई इसका? लगा रखा है इसका आंसर, हाँ ए ए ए, ए बिल्कुल सही है। इसका आंसर क्या आएगा? ए करेक्ट आंसर आएगा, ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। उसने पूछा है इसमें से which of the following gives the above correct, इसमें से कौन सा करेक्ट है, इसका आंसर ए आ जाएगा। First second and third correct answer आएगा 118 का। आगे चलते हैं, 119 का करते हैं। क्वेश्चन नंबर 119 देखो क्या कह रहा है, which of the following state, दिख रहा है? हाँ बिल्कुल, which of the following statement about the technological involvements evolution evolutions during the industrial revolutions are correct, इसमें से कौन सा करेक्ट है बताइए। 118, 119, हाँ 119 का, हाँ बिल्कुल इसका भी ए करेक्ट है, first and second only, first and second only, इसका भी आएगा ए करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 120 का, 20 का क्या कह रहा है भाई, 120 का, हाँ ये है 120 का है, हाँ पढ़ो जरा। Who among the following is known as the uh, architect of Indian planting, ठीक है, तो पीसी बिल्कुल इसका आंसर सी करेक्ट है। आगे चलते हैं, 121 का देखो, एक सौ, ये 120 हो गया, 121 का, हाँ, which which one of the following Ashokan minor rock edict contain contain the personal name of the king Ashoka. हम्म, क्या कर रखा है इसका? मस्की, ए, बिल्कुल ए इसका करेक्ट आंसर है। क्या आएगा? ए। ये जीएस का पार्ट है और जीएस के पार्ट में इसका आंसर क्या आएगा? ए सही, ठीक है। आगे देखो Arrange the following in correct chronological order, है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, इसका करेक्ट आंसर है। कौन का, अगर इसको आप मैच करोगे तो इसका आंसर डी आएगा, है ना। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये सारे हम क्लास में डिस्कस कर लेंगे डिटेल्स में, अभी आपको जल्दी से अपनी आंसर की मैच करनी है। Which one of the following is not an examples of fold mountain? Fold mountain ना, ए करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर क्या है भाई? ए इसका करेक्ट आंसर है, ए फॉर अल्फा, बिल्कुल अल्फा इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करें, बोलो आगे करें, यहां तक सही है, सही निकल लेना यहां तक, आगे करो। 124, which one of the following is an organic soil? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बी करेक्ट आंसर इसका क्या है, बी करेक्ट आंसर इसका, ठीक है। आगे देखो, the north south and east west road corridors of India cross each other at which of the following cities? बताइए कहां पे? भोपाल, झांसी। 125 का क्या लगा रखा है बताइए जल्दी से। अमन, बिल्कुल झांसी आएगा, करेक्ट आंसर जी डी है। भोपाल कैसे होगा, इसका आंसर डी करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे 126 का देखो, Which one of the following climatic regions of the world have a typical characteristics of the seasonal uh, reversion of the wind? क्या लगा रखा है इसका? मानसून क्लाइमेट, बिल्कुल करेक्ट आंसर है मानसून क्लाइमेट, यानी इसका डी करेक्ट आंसर आएगा। क्या आएगा? डी इसका करेक्ट आंसर है। 127 का देखो, 127 कह रहा which of the following statement is not correct, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? तो जब सारे स्टेटमेंट पढ़ोगे तो आप देखोगे इसका बी जो स्टेटमेंट है वो आपको करेक्ट नहीं होगा, और ये बी करेक्ट नहीं है इसीलिए इसका आंसर बी आ जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे देखो 127, 128 देखो, 128 का क्या है भाई, 128 क्या कह रहा है, देखो कह रहा है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन बच्चों ने गलत किया है इसका। देखा है how many of the following pairs of specialized or uh, agricultures and its products are correctly match. कौन सा करेक्टली मैच है? देखिए एपीकल्चर हनी पालन के लिए होता है, सेरिकल्चर सिल्क के लिए होता है, सिल्वरीकल्चर फॉरेस्ट्री के लिए, फॉरेस्ट के लिए होता है, विटीकल्चर ग्रेप्स के लिए होता है, यानी चारों सही है, इसका आंसर डी आ जाएगा, ओ सॉरी ए करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई, ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला, which of the following crop is generally benefited by the rain caused by the western disturbances?
in India? Wheat, B सही इसका क्या आएगा? वीट, बी इसका करेक्ट आंसर है। जस्ट अभी आंसर मैच करना है आपको, जल्दी से अपने आंसर मैच करना है और कमेंट बॉक्स में बताना कितने आपके सही हुए। Which of the, which one of the following pair, pair of city and industry is not correctly match, इसमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? इसका आंसर आ जाएगा डी, डी इसका करेक्टली मैच नहीं है। Raniganj iron steel and industries ये करेक्टली मैच नहीं है, ठीक है, नॉट करेक्टली मैच। आगे देखो, ये देखो दे रखा है which one of the following, uh, graphs represent the equations of motion v is equal, v is equal to u plus at, where all quantities are non-zero and symbols carry their the usual meaning। बताइए इसका आंसर क्या आएगा? हम्म, बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या आएगा? V is equal, देखिए टाइम और डिस्टेंस के बीच में बता रखा है v is equal to u plus at, या ये रिप्रेजेंट करता है आपका ए, इसका करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए इसका करेक्ट आंसर है। 132 का, which of the following statement is true for sound wave, sound wave, हाँ, sound wave propagating in air, जल्दी से इसका, sound is the electromagnetic wave transverse in nature, sound is a mechanical wave high and longitudinal nature, जल्दी से। तो साउंड एक मैकेनिकल और लॉन्गिट्यूडनल नेचर की होती है। ट्रांसवर्स तो आपके ये तो ट्रांसवर्स जो है ना, ट्रांसवर्स तो लाइट होती है, लाइट एक ऐसी रहे ट्रांसवर्स, और बट लॉन्गिट्यूडनल साउंड होती है, तो मैग्नेट ये mechanical wave and longitudinal in nature कैसी होती है, लॉन्गिट्यूडनल नेचर की होती है। इसका आंसर बी करेक्ट आंसर है, ठीक है, इसका बी करेक्ट आंसर है। अगला देखो, ये न्यूमेरिकल्स दे रखा था, ये न्यूमेरिकल्स दे रखा, जब इसको आप सॉल्व करोगे तो इस न्यूमेरिकल्स का आंसर आ जाएगा डी करेक्ट आंसर, बिल्कुल डी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। इसका आंसर क्या आ जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट इसका देखो, which one of the following optical phenomena support that the light is transverse wave, ठीक है, कौन सा इसमें फिनोमिना ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि लाइट एक ट्रांसवर्स वेव है, पोलराइजेशन, बिल्कुल पोलराइजेशन बिल्कुल करेक्ट आंसर है, इसका आंसर आएगा डी। 134 का क्या आ जाएगा भाई, डेल्टा इसका करेक्ट आंसर है। अरे वॉइस क्लियर तो है ना सभी को, क्लियर आ तो रही है भाई, है ना।
ठीक है, चलो आगे देखो। How many, how many of the following materials can be attracted by by a magnet. कितने मैग्नेट के द्वारा अट्रैक्ट हो रहे हैं? वन थर्टी फाइव का डी आएगा कि फर्स्ट आएगा? देखिए मुझे तो देखिए प्लास्टिक नहीं, कार्बन ये तो नॉन मेटल है नहीं, एल्यूमिनियम अट्रैक्ट होता है नहीं, स्टेनलेस स्टील होता है अगर हो, बताइए जल्दी से, मुझे डाउट लग रहा है इसमें नन आएगा कि फर्स्ट आएगा। हम्म, जल्दी से बोलो। Stainless steel. Select the correct answer using the codes in given below. ठीक है, how many, how many of the following materials can be attracted by the magnet. इसका आंसर आ जाएगा sir first A correct answer होगा इसका, आई थिंक ए इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Consider the following, consider the following statement which with reference to the Bhoodan, Bhoodan movements. बताइए इसका आंसर क्या है? बिल्कुल सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, इसको आप देखोगे तो इसका आंसर करेक्ट सी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट 137, थोड़े ही बच्चे हैं, मैं जल्दी से कर रहा हूँ इसलिए हम थोड़ा सा फास्ट आपको मैच करा रहे हैं कि आप जल्दी से अपनी आंसर की मैच कर लो। 137 का, which among the following statement regarding to the uh, regarding to the elections, regarding to the elections of non parliament members of, uh, in, to the United Nations Security Councils is are correct. हाँ, ए करेक्ट इसका आंसर है। इसका आंसर क्या आएगा? ए। 137 का ए आएगा, 137 का ए आएगा। 138 का क्या है भाई? 138 का भी ए आंसर करेक्ट है, 138 का ए करेक्ट आंसर है। 139 का भाई क्या है? 139 का डी आएगा। आप इसको जब पढ़ोगे और मैच करोगे तो इसका आंसर क्या आएगा? डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा भाई? डी इसका करेक्ट आंसर। 139 का डी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, 140 देखो, 140 क्या कह रखा है और इसका आंसर क्या आप लोगों ने लगाया? 140 का देखो, ठीक है, हाँ 140 का आंसर आएगा अरुणाचल प्रदेश। क्या आएगा? अरुणाचल प्रदेश इसका करेक्ट आंसर है, यानी इसका आंसर डी करेक्ट आंसर है, अरुणाचल प्रदेश। बात समझ आ रही है? इसका answer D correct answer Arunachal Pradesh. अगला देखो, द 480 मेगावाट, हाँ पुक्टो, एक मिनट, हम्म हम्म एक मिनट रुकना, हम्म बताइए इसका आंसर बताइए, 141 क्या होगा? 141 जल्दी से, 141 का करेक्ट आंसर क्या है? 141 बताइए इसका। नेपाल, बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका नेपाल आएगा। अच्छा 142 का, 142 का क्या है भाई? 142 का जल्दी से बताइए, 142, 142 का डी करेक्ट आंसर है। इसको पढ़ोगे आपको तो इसका आंसर क्या आएगा? डी इसका करेक्ट आंसर आएगा। अच्छा ये देखो, ये 143, 143 का क्या करेक्ट आंसर है? देखो इसको मैच करना है भाई आपको, अगर इसको मैच करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा बी, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा बी, इसका राइट आंसर है। क्या भाई? बी इसका राइट आंसर है। 144 का consider the following statement about the gallantry award in, uh, in India, तो इसका आंसर आएगा ओनली फर्स्ट, ए इसका करेक्ट आंसर होगा, है ना, ओनली फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर, यानी ए इसका करेक्ट आंसर है। 145, 145 का क्या भाई? 145 का डेल्टा आएगा, डी इसका करेक्ट आंसर है। 145 का फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, यानी कि डी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है भाई, जल्दी से बताओ, जल्दी से मैच करो भाई, जल्दी जल्दी मैच करना है आपको, और कमेंट बॉक्स में बताना कितने सही है। 5 क्वेश्चन बचे हुए हैं, उसके बाद में आपका जल्दी से स्कोर आना चाहिए कि भाई कितने सही निकल रहे हैं हमारे। अच्छा 146 का, 146 को आप मैच करोगे तो इसका आंसर क्या भाई करेक्ट है? जल्दी से बताओ क्या लगा रखा है आपने। हाँ भाई एक बार कमेंट देख लेता हूं आपके। 140, 146 बिल्कुल डी, इसका आंसर क्या आएगा भाई? डी इसका करेक्ट आंसर है। 146 का डी करेक्ट आंसर है, ठीक है, इसका 146 का डी करेक्ट आंसर है। 147, मैं क्वेश्चन भी नहीं पढ़ रहा, सिर्फ आपको आंसर बता रहा, क्वेश्चन आप खुद पढ़ लो और देख लो, जल्दी से मैच कर लो। द क्वेश्चन आपको खुद पढ़ना है और बस इसका आंसर देखो। यू, यूक्रेन, इसका आंसर सी आएगा, यूक्रेन। क्या आएगा भाई? यूक्रेन आएगा सी। 148, 148 का क्या है? 148 का क्या आएगा? इसका ऑस्ट्रेलिया, बी करेक्ट आंसर है। क्या आएगा भाई? इसका बी करेक्ट आंसर है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। 149 का, 149 का क्या लगा रखा है आपने? जल्दी से बोलो। हाँ बिल्कुल, इसका आंसर क्या आएगा? बी इसका करेक्ट आंसर है 149। और 50 का, 50 का भाई बोलो, इसका आंसर आएगा डी करेक्ट आंसर। 150 का, 150 का डी करेक्ट आंसर है, D for Denmark is the right answer. Total आपको बताने कि कितने आपके ये जो जीएस जो 100 क्वेश्चन में से टोटल कितने क्वेश्चंस आपके सही निकले, आपको टोटल बताना है कि 100 में से टोटल आपके कितने सही क्वेश्चंस निकले, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और आई होप आपका पेपर बहुत अच्छा आप स्कोर करके, अ, कर रहे होंगे और इसमें सारे क्वेश्चंस आपके लगभग सही निकल रहे होंगे। तो ठीक, आज के लिए इतने ही रखते हैं। और ये आंसर की थी, अच्छा हुआ पेपर, बढ़िया हुआ, जैसा भी हुआ है अब ठीक है। तो नेक्स्ट अगर जिसका सिलेक्शन हो जाता है बहुत अच्छी बात है, जिसका नहीं वो प्रयास नहीं हारना है, अपना अपनी आगे के लिए प्रिपेयर करके रखना है। और मिलते हैं फिर <laughs> नेक्स्ट सेशन के लिए, नेक्स्ट उसके लिए, नेक्स्ट जोश के साथ में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।